ये राम कथा राम जी ने लिखवाई है वही इसको प्रमार पत्र देंगे ब्राम हर बोले हम परिक्षा लेंगे तुलशिदा जी बोले ले लीजिए आहाहा फिर परिक्षा कैंसी हुई जरा सुनिए बगवान विश्चुनात के मंदर में कासी में राम चरथ मानस को रख दिया गया उसके उपर अठारा पुरानों को रखा चार बेदों को रखा छह सास्तरों को रखा दरभाजे को बंद कर दिया अगर इसमें एक हस्ताप्छर संकर जी के हो जाएंगे या ये उपर आ जाएगी तो प्रमारित मानी जाएगी ताला लगा दिया तुलसिदाज जी हाथ में माला लेकर रोने लगे आखों में आशु भर करके राम जी से कहने लगे तुमा बिने कौन हमारो स्मंदर में राम चुरित मानस बंद है उसके दर्बाजे पर दो पहरे दार लगे लिकर पहरे दार कोई और नहीं हाथों में धनसबान लिये पीटामबर पहने हुए हैं बड़ी बड़े बाल हैं आँ आँ बड़ा बलश्ट सरीर है उन पहरेदारों को देखकर चोरों ने चोरी करना बंद कर दिया और वो कोई और नहीं स्वयम राम और लक्षमर ही पहरेदार बंद गए सुबए हुई और प्राता काल जैसे ही विसुनात जी का पट खोला गया राम चरत मानस चार वेद छे सास्त्र अठारा पुराणों में सबसे उपर रखी हुई और उसमें भगवान संकर के हस्ताक्षर सत्यम सिवं सुन्द रम ब्राह्मनों ने सुईकार कर लिया उस दिन के बार जितनी बाली में रामायन प्रिय नहीं है उससे जादा लोक प्रिय स्री राम चरत मानस है गुलो सीता राम